अजी, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू बैंकर्स्वे बयान अकेडमी, आप सब स्टूडेंट्स का वेलकम है एक पर फिर से, ग्यारा बच गए हैं, क्लास शुरू हो गई है बैंकर्स्वे बयान अकेडमी पर प्रिवियस एर कोश्चन्स की, ये कोश्चन मैं डेली करवा रह पिछले तीन सालों के 2021, 2022, 2023 और ये बात मैं हर सेशन में बता रही हूं क्योंकि हो सकता है कि सेशन में, एवरी सेशन में कुछ नए-नए जो स्टूडेंट्स है वो देख रहे हैं सेशन को, ठीक है, तो पिछले तीन सालों के कोश्चन्स हम लो कवर कर रहे हैं, प्रिवियस प्रिवियस एर कोश्चन्स की क्लास हुई है, अगर आपने वो क्लास नई देखी है, तो वो वली क्लास देख लो, आज क्लास है कमपाउंड और सिम्पल इंट्रस्ट पर जिसमें हम लोग बहुत बढ़िया तरीके से कोश्चन्स को करने वाले हैं, आईए शिरुवात करते हैं, आपको इन सेशन से क्या होता है, लेवल ना और पैटर्न पता चलता है, ठीक है, और लेवल और पैटर्न उन सब स्टुडेंट्स के लिए जानना ज़रूरी है, जो अपकमिंग बैंक एक्जाम्स की तयारी कर रहे हैं, कि अगर आप सपोस्ट कंपाउंड सिम्पल चलिए, है ना, तो वो ज़रूरी है, चलिए, कोशन की शुरुवात करते हैं, तो आज के सेशन का फर्स्ट कोशन पहला, कोशन आ गया है बच्चों आप लोगों के सामने, फर्स्ट कोशन, ठीक है, और कुछ बेसिक चीजे हैं, जो शायद आप लोगों को नहीं पता हूं, पता हूं तो बहुत अच्छी बात है, आप इसको केलकुलेट कर लोगे, लेकिन अगर आपको नहीं पता, तो आपको मैं बता दूँगी कि कैसे आपको सोल करना है, ठीक है, चलिए, बच्चों, करिए इस कोशन को जल दे से, झालिए, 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 झालि चले इतना देखो टाइम मैं आप लोगों को नहीं दूंगी प्रीविज एर के कोश्चन को करने के लिए मैं आपको बताती हूँ ऐसे कोश्चन को हम लोग कैसे करते हैं सबसे पहले तो सिंपल इंटरस्ट सधारन ब्याज, सधारन ब्याज वो होता है जो हर साल सेम रहता है अगर पहले साल सिंपल इंटरस्ट सो रुपे था तो अगले साल भी सो रुपे रहेगा, अगले साल भी सो रुपे रहेगा Simple Interest कभी भी चेह नहीं होता लेकिन Compound Interest जो होता है, बच्चों वो चकरव्रीधी ब्याज होता है उसमें क्या होता है? interest पर interest लगता है तो पहले साल का तो Simple और Compound बराबर ही होता है लेकिन अगर मैं दूसरे साल की बात करूं तो Compound Interest में क्या होगा? interest पर interest लग रहा होगा कैसे? जैसे compound interest में मानो बच्चों मैं 2 सालों की बात कर रहे हूँ तो पहले साल में जो interest आया है उस पर interest लग रहा होगा दूसरे साल में, इसलिए हम लोग बोलते हैं compound interest में interest पर interest लगता है, चकर व्रीदी ब्याज का चकर बंदता है उसमें तो इसलिए हम लोग compound interest बोलते हैं, simple क्योंकि नाम simple है तो simple होता है compound को आप थोड़ा सा बोल सकते हो कि complex होता है, मतलब उसमें थोड़ा सोचना जादा पड़ता है, उसका जो समझने का तरीका है compound interest का, वो थोड़ा सा simple interest से अलग है, अगर आप वो समझ कहें, तो आप बड़े आसाने से question बना लोगे, ठीक है, तो मैं आपको एक बात बताती हूँ, देखो बच्चो पहले आप मेरी बात सुरलो एक बार, जैसे आपको rate of interest given है 5% पर है ठीक है, 5% प्रतिशत प्रतिवश rate of interest कि आप किस दर से दे रहे हूँ अपना पैसा, तो rate of interest जो होता है, वो per annum given होता यानि कि एक साल का, यानि कि पूरे 12 महीने का, total आप कितना लोगे 5%, 5% given है ठीक है, और मान लो आपको time given है 2 साल, 2 years तो मैं आपको बोलू सपोज मैं आभी बात कर रही हूँ, बचो simple interest की, ठीक है, तो simple interest का formula सब लोगों ने पढ़ा है बचपन में principle into rate into time by 100 सब students ने पढ़ा है ठीक है, अगर अब मैं आपसे 1 साल का आपको 5 बोलती हूँ, तो 2 सालों का आप मुझे 10 बताओगे, कि मैं एक साल का 5 तो 2 सालों का 10 क्योंकि बाद simple interest की चल रही है तो हम लोग ना बचो principle पर सीधा 10% लगा देंगे, तो हमको 2 सालों का simple interest पता चल जाता है है ना, जैसे, मैं एक और example लेती हूँ, मैंने आपको बोला rate of interest ना 4% पर रैनम है एक साल का 4% है और time मैं आपको देदू 3 साल, ठीक है, और मैं बात कर रही हूँ मानलो simple interest की, तो आप बोलोगे मैं principle पर एक साल का, अगर 4 तो 3 सालों का 12%, मैं principle पर 12% लगेगा, तो आपको 3 years का simple interest पता चल जाएगा, 3 सालों का simple interest आपको पता चल जाएगा ठीक है, यह बड़ा ही असान तरीका है, और लेकिन वही पर अगर मैं बात करती हूँ compound interest के लिए और suppose मैं compound interest में अभी सरफ 2 सालों की बात आप से कर रही हूँ, तो compound interest में क्या होता है बच्चो, rate of interest का यह formula लगता है, जिसको हम successive का formula बोलते हैं x plus y plus xy by 100%, यह x क्या है पहले साल का rate of interest, y क्या है दूसरे साल का rate of interest, suppose that मैंने rate of interest लिया है 5% per annum, ठीक है, और मैंने time लिया है 2 सार, लेकिन मैं यहाँ पर बात compound interest की कर रही हूँ इसलिए मुझे compound interest के तरीके से सोचना पड़ेगा, इस formula के तरीके से सोचना पड़ेगा, 5% है मैं यहाँ पर पुट करती हूँ 5 plus 5 plus, 5 गुना 5 बटा सो तो यह कितना बनेगा 10 और यह कितना बनेगा 25 बटा सो 10.25%, तो compound interest के case में total जो 2 सालों का बनेगा rate of interest वो 10.25% बनेगा जिसको हम principal पर लगाएंगे 10.25% को principal पर क्यों लगाएंगे, क्योंकि rate of interest जो लगता है, वो हमेशा मूलधन पर लगता है हमेशा principal पर लगता है तो जो compound interest है उसमें यह कहानी रहती है, दो ही सालों की बात करूंगी और जो simple interest में बड़ी ही simple सी कहानी रहती है ठीक है, तो अभी हम लोग क्या करेंगे अभी हम लोग क्या करेंगे जो questions आए हुए हैं उनको soul करते हैं, मी भी आप लोगों को पता हुए चीज़ें, पर फिर भी मैंने बता दिये अगर कोई student यह समझ के questions को करना चाता है, तो वो pre के maximum questions को बना सकता है, ठीक है चलिए, दो ही सालों के basis पर आप बहुत सारे questions को बना लोगे आए ज़रा देखो, difference between, आपको difference given है पहले question में the total CIN total SI for 2 years on a certain sum at 20% per annum, is rupees 420, 420 रुपय है what will be the simple interest आप से simple interest पूछ रहा है, earned on the same sum at 25% per annum for 3 years, simple interest पूछा है, वो बात तो बात में discuss करेंगे, पर पहले देखो, total CI और total SI का, दो सालों के लिए लेना है, 20% के हिसाब से, तो दो देखो बचो मेरी बात सुनो, अगर मैं SI की बात कर रही हूँ तो आप बोलोगे मैं, एक साल का 20, तो दो सालों का 40% हो जाएगा, ठीक है अगर मैं compound interest के हिसाब से बात कर रही हूँ, तो आप बोलोगे मैं, एक साल का 20 है दूसरे साल का भी 20 है तो मैं हम लोग ना compound interest में ये वाला formula लगाते हैं देखो आप, आप देखो आपको rate of interest कितना पता चल रहा है, 44% प्रिंसिपल पर compound interest के केस में 2 सालों का पूरा 44% लगेगा, आपको इनका अंतर गीवन है, बच्चों आपको इनका difference गीवन है, तो अगर आप इनका difference लोगे, तो difference कितना है, 4% तो rate of interest तो principle पर लगता है, difference 4% है और आपको difference दिया हुआ है 420, तो अगर आपसे paper में principle पूछा जाता, तो आप principle बता देते 10,500 अगर आपसे paper में principle पूछा जाता, तो आप answer बता देते कितना 10,500 लेकिन आपसे principle पूछा ही नहीं गया है आपसे तो पूछा गया है, बच्चों simple interest earned on the same sum at 25% per annum for 3 years, तो principle आपको पता चल गया न, 10,500 ठीक है, अगर एक साल का rate of interest 25 है, 1 year का 25, तो 3 सालों का कितना हो जाएगा, 75%, तो इस पर 75% लग जाएगा, ठीक है आप देखो, cancel कर दो, या 75% को आप 3 बटा 4 भी लिख सकते थे, 105 को 75 से गुना करना है, 105 को 100 प्लस 5 लिख लो, तो 75 और 5 को गुना करोगे, तो ये 375, दोनों को जोड दो, आपको simple interest पता चल जाएगा, 10,500 पर, 25 प्रतिशत प्रतिवर्ष के हिसाब से, 3 सालों के लिए, 7, 8, 7, 5 आंसर आ रहा है, यानि कि 3rd option यहाँ पर answer आपका बन रहा है 3rd option इसका right answer आ रहा है अगर true banking experiment हो और वाक्य में question को सीखना चा रहे थे और अपने मेरी बात को बिलकुल शुरुआत से लेके अब तक सुना है तो 100% आप पता कर लोगे आप सीख जाओगे, 100% ठीक है, session को like भी कर दीजी के सामने, चलो देखते हैं इस question में क्या होगा, क्या कहानी है यहाँ पर अगर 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 जल्दे से बताईए मतलब मैं बोलूँगी कि यह बहुत जादा simple question है बहुत ही जादा simple और मेरको ऐसे लग रहा है कि इसमें थोड़ी सीना calculation सही करनी पड़ेगी क्योंकि अगर calculation गलत हुई जहाँ पर मुझे लग रहा है कि question गलत हो जाएगा आजाओ ज़रा पढ़ लेते हैं देखो यह अच्छा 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 उसने क्या किया है कार बाई की है पहले तो 20 लाख रुपे लोन पर और simple interest पर 5% पर और उसने एक house अपना rent पर दिया जिससे rent आता है 25,000 पर मंत आपको यह बोला गया है ठीक है और आपको बोल रहा है with the amount he receives from house rent जो वो house rent के तरह receive करता है amount वो से interest पे करता है loan का और उसको फिर clear कर देता है in how many years can he repay the loan with interest वो जो person है वो loan के सासा जो interest है वो कितने time पे करतेगा यह आपसे पूछा है यह तो generally condition रहती है है ना तो यह समझ लो कि daily life से relate करके आपको question given है ठीक है आजाओ ज़रा देखो इसको कैसे हम बनाएंगे देखो पहले तो यह देखो 25,000 रुपे rent आ रहा है पर मन्थ ठीक है एक साल में कितना आ जाएगा 25,000 रुपे rent एक मन्थ में आएगा साल में कितना आएगा 00060 12 दुनी 24 और 36 12345 तीन लाक रुपे आएगा देखो आप लोग मेरे एक साल का interest है हाउस रेंट से ठीक है तो मानलो में T years में कवर कर दूँगी लोन को ठीक है तीन लाक रुपे एक साल का है तीन लाक ठीक है और मानलो में T years में लोन को कवर कर दूँगी ठीक है अब मैंने लोन को जब कवर करना है तो मैंने क्या देना है एक तो मैंने 20 लाक रुपे लाख पर interest आया होगा 5% के हिसाब से TES में, एक तो मुझे 20 लाख रुपे देने है, प्लस में मेरे को interest पे करना है, ये मेरी कहानी है, ठीक है, तो अभी तो calculation करनी पड़ेगी बचो, calculation करनी पड़ेगी बचो, ठीक है, इधर देखो पहले तो, अगर मैं 20 लाख की बात कर रही ह और ये 5% है, ठीक है, परसेंट से अगर मैं ये काड़ दू, तो ये बन जाएगा, देखना एक बार कितना बनेगा, क्योंकि इसको न, बचो देखो, ये वाली जो equation है न, इसको मेरे को इससे deal करना पड़ेगा, क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ भी T variable है, और यहाँ B T variable हैंना, तो मैं एक बार इसको यहाँ पर लिख देती हूं, ये मैं 0 cancel कर देती हूं, 2万, यानि की 5 0, तो ये बन जाएगा कितना एक बार कितना बनेगा, 20 000 को 5 से गुणा करेंगे, ठीक है, तो cancel अगर मैं कर दो, 20 000 को 5 से गुणा कर देंगे, तो ये बन जाएगा, कितना बनेगा यह बताना मेरको, एक लाख ना, हाँ, तो देखो बच्चो, यह 3 लेक इंटू में T है, इस पूरे को अगर मैं सोल करूंगी, तो 1 लेक टी आ रहा है, ठीक है, तो मैं 3 लाख में से 1 लेक माइनस कर दूंगी, मैं सीधा लिख रही हूँ, 2 लेक इंटू में T, is equal to 20 ले होंगी, 10 साल में, ठीक है, तो यह calculation थोड़ा सा, 0 के तरफ देखना चाहरी थी में, कहीं कोई गलती न हो जाए, तो यहाँ पर जो बन रहा था, वो बन रहा था कितना, 1 लेक है न, इस पूरे को अगर आप सोल करोगे, तो 1 लेक बन रहा है, क्योंकि यह 5 परसेंट है, तो रही के से करेंगे, जल्दी से, सेशन को लाइक और शेयर भी कर दो, अप लोग, ठीक है, अगर आपने अब तक, किसी स्टूडेट ने लाइक और शेयर नहीं किया है, तो लाइक और शेयर भी कर दो, और तुम लोगों को एक बात बताओं, कई बारना ऐसा होता है, कि हम लोग ना कैलकुलेशन करना चाहा रहे हैं, असान, और कई बारना नंबर नजर नहीं आते हैं, अब जैसे मैं हाल फिलाल में इसकी बात करूँ, 20 लाइक का 5% निकालना था, ठीक है, तो अगर 20 लाइक का तो नंबर्स आप लोग देखना, ठीक है, तिसे अगर मैं अभी 20 लाइक का 5% निकाल रहे थी, बच्चो, seconds का काम है, 20 लाइक का 10%, एक zero हटाएंगे ना 2 लाइक, और 2 लाइक का 5%, हाफ कर देंगे 2 लाइक का 1 लाइक, है ना, तो वो असान है, उसमें कोई दिक्कत वाली बा है, शिवांश ने वही सम, जो है, वो सिया को दे दिया, at the same rate of interest for the same time, लेकिन उससे compound interest पर दिया, देखो, रिया से लिया, 2 सालों के लिए 18,000 रुपए, लेकिन simple interest पर 15%, लेकिन आगे सिया को दिया, same rate, same time के लिए compound interest पर दिया, तो देखो बच्चो, जब simple पर लिया था, तो एक साल का 15 था, तो 2 सालों का 30%, क्योंकि लिया तो उसने simple interest पर था, लेकिन जब देने की बारी आई, तो उसने compound interest पर दिया, और compound interest में तो हम लोगों को पता है, हम लोग ये वाला formula लगाते हैं, तो कितना आ जाएगा, 32.25%, compound interest का total 2 सालों का ये बनेगा, आप उसने कितना कमा बच्छो आप खुछ सोचो ना, आप 30% ले रहे हो total, और आप 32.25% पर आगे दे रहे हो, तो आप कितना percent कमाओगे, आप बोलोगे माम, simple सी बात है, हमें तो 2.25% का profit होगा, किस पर, 18,000 पर, 18,000 पर, find the profit earned by शिवांश, शिवांश ने कितने का profit कमाया, 18,000 पर 2.25% का profit कमाया तो आप देखो यहां से, आप easily calculate कर सकते हो, 5.25, 5.25, 5.25, इसको आप गुना करोगे, कितना आएगा, 405 रुपए, है ना, तो आपने जो profit कमाया पूरी transaction में, या शिवांश ने जो profit कमाया, वो कितने रुपए कमाया, 405 रुपए, माने, first option उसका answer बन जाएगा, 405 रुपी I think सब लोगों को clear हो गया होगा, सब लोगों को समझ में आ गया होगा, आप देखो यह जो 5th question है, बिलकुल उसी तरीके पर है, अगर आपने मेरी शुरू की 10 minute की class सुनी है ना बच्चों, तो every student बता सकता है इस question को, इस question को करने से पहले मैं आप लोगों को बता दू, मेरी daily class होती है, ग्यारा बजे, bankers, webai, unacademy पर, अगर आपको previous year के questions करने है, तो आप इस session में आ जाओ regular, उसके अलावा, बारा बजे, IVPS, P.U.C.L.R. का मेरा target batch होता है, unacademy learning app पर, बारा बजे, 12 p.m. पर, ठीक है, तो अगर आप बारा बजे आ सकते हो, learning app पर, relation proportion जो है, वो topic चल रहा है batch में, ठीक है, आप कोस को अगर अटेंड करना है, तो आप कर सकते हो, और आगे-अगे और भी chapter होंगे, तो वो भी आप कर सकते हो, ठीक है, तो बारा बजे आ जाओ, अगर आपके पास subscription है, तो ठीक है, चलिए, करिए इस question को बताईए, आप किस तरीके से बनाए कर देंगे? झाल झाल सब स्टूडेंट बहुत ही बड़िया परफूम कर रहे हैं चलो आजाओ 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 जरा देखें आप लोग किस तरीके से बनाओगे इसको देख लेते हैं देखो आपको question में given है ए इनवेस्टेड रुपीज एकस इन्सकीम अर्णिंग कमपाउंड इन्टरस्ट है 20% पर रहे हैं फोर टू इयर्स ए ने इनवेस्ट किये हैं एकस रुपीज एकस कीम में इन्वेस्ट किये हैं रेट ओफ इंटरस्ट 20% है दो साल का टाइम है और invest किये है compound interest पर, ठीक है, भी ने invest किये है 2x rupees, simple interest पर 10% के हिसाब से और 3 सालों के लिए किये है, ठीक है, तो आप मुझे एक बात बता, अच्छा, इसमें आप आगे पड़ो बच्चो, आगे आपको क्या given है, the difference between the interest earned in the scheme is rupees 2400, दोनों schemes में, interest का जो difference है, जो अंतर है, वो 2400 रुपए है, find the value of x, आपको x की value fine करनी है, ठीक है, तो देखो बच्चो मेरी बात सुनो, आपको मैं बता चुकी हूँ, compound interest है, 20% के इसाब से 2 सालों की बात की जारी है, तो 44% लगेगा, तो x, यानि की principle पर 44% लगेगा, आपको interest पता चल जाएगा, दो सालों का compound interest, इधर देखो, 10% पर रहनम, 3 साल, 30%, 2x पर 30% लगेगा, अगर मैं आपसे बोलू, x पर, तो 2 को 30 से गुना करो, 60%, आपको दोनों का अंतर गीवन है, देखो, x का 44% और x का 60%, दोनों का difference, the difference between the interests earned in the scheme is Rs.2400, difference गीवन है, तो 6 जाएगा और 16 percent, difference कितना है, 2400, ठीक है, 16 से काटो, 16 से 1 पर, 16, 16 से 5 पर, अगर मैं आपसे x की value बोलू, percentage यहाँ पर जाएगा, ठीक है, तो अगर percentage यहाँ पर जाएगा, तो कितनी आ रहे है, 15,000, और आपसे x की value पूछे, तो x की value कितनी, first option is our answer, 15,000, ठीक है, right answer is question का क्या बनेगा, first option 15,000 I think सब लोगों को clear हुआ होगा, सब लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है, चलिए, next, next is very very easy question, जो RRB POP 2022 में आपसे पूछा गया है, RRB POP 2022 में, चलिए से करके दिखाईए जल्दी से क्या है, RRB POP बहुआ है, RRB POP बहुआ है। पान जी जल्दी से बताईए बहुत बढ़िया चलिए आईए देखिए इस कोशन को आप किस तरीके से बनाएंगे देखो आपको गीवन है कोशन में ध्यान से पढ़ने की जरूरत है बस कोशन में गीवन है आपको कमपाउंड और सिंपल इंटरस्ट में डिफरेंस बताना है और सटें सम उफ मनी 25,000 रुपय है दो सालों के लिए 2% पर एनम के हिसाब से तो वैसे तो आपके पास बहुत सारे तरीके हैं ठीक है पर मैं सबसे असान तरीका आपको बताती हूँ तो देखो बच्चो अब यहाँ पर आपको प्रिंसिपल गीवन है 25,000 लेकिन कमपाउंड और सिंपल इंटरस्ट का डिफरेंस बताना है दो सालों की बात हो रही है पहला साल और दूसरा साल ठीक है रेट ओफ इंटरस्ट 2% है आप पहले सिंपल इंटरस्ट की बात करो ठीक है अगर मैं 25,000 पर 2% लगाती हूँ तो 500 बनेगा सिंपल इंटरस्ट पहले साल का 25,000 का 2% 500 पहले साल का क्योंकि मैं सिंपल इंटरस्ट तो सेम होता है अगर पहले साल में 500 है तो दूसरे साल में भी 25,000 का 2% 500 ही होगा, ठीक है, लेकिन अगर मैं आपसे compound interest के बारे में बात करूँ, यह तो 2 सालों का simple interest होता तो 500 प्लस 500 हजारों पर बता देती, लेकिन बात compound interest के चल रही है, compound interest में क्या होता है, interest पर interest लगता है, 500 पर interest लगेगा, है ना, अभी 500 पर 2% के हिसाब से, तो 500 पर 2% के हिसाब से कितना आ जाएगा, 10, अब जिनको पता है, कि मैं यह वली value, CI-SI को दिखाती है, CI-SI माने, compound interest, minus simple interest, चकरवरीदी ब्याज और सधारन ब्याज का अंतर, जो की 10 रुपए है, आंसर यह हो जाएगा, पर बहुत सारे जोड़ोगे ना, बच्चों, तो आपको total CI पता चलेगा, दोनों साल का, 500 प्लस 500, 1000, प्लस 10, 110, CI आपको पता चल जाएगा, SI आपको कैसे पता चलेगा, अगर आप इन दो को जोड़ते हो, यह दो सालों का SI था ना, simple interest था, तो 500 प्लस 500, 1000, अगर मैं SI आपसे बोलू, तो 1000 ठीक है, और आपसे difference पूछा है, तो अगर आप अंतर करोगे, 1010 में से 1000 माइनस करोगे, तो अंतर कितना आएगा, 10 रुपए, अब इस diagram के थ्रू देखो, यह पूरा CI है ना, ठीक है, और यह वाला SI है, तो यह वाली value किसको दिखाएगी, always CI माइनस SI को दिखाएगी, ठीक ह चलिए, नेक्स्ट कोशन करते हैं, बताइए इस कोशन को जल्दे से आप किस तरीके से बनाएंगे, पढ़िए इस कोशन को बना के दिखाएगी फटा फट से डेली आया करो आप लोग, 11 एम पर क्लास होती है, मेरी से चैनल पर, ठीक है, आप डेली आ सकते हो, प्रीवियस एर के कोशन्स अगर आपको करने हैं तो चलो, आओ इस कोशन को बनाएं जड़ा, देखो कोशन में क्या आपको गीवन है, कोशन में गीवन है, प्रियंका ने इन्वेस्ट किये 25,002 इक्वल पार्ट्स में, ठीक है, प्रियंका ने इन्वेस्ट किये 25,002 इक्वल पार्ट्स में, उन SI, अच्छा, simple interest पर, तो सही है फिर तो 25,002 इक्वल पार्ट में मतलब एक पार्ट 12,500, दूसरा पार्ट भी 12,500, ठीक है, ये हो गया, एक पार्ट X-3 इयर पर 20% के हिसाब से, और दूसरा पार्ट X-3 इयर के लिए 30% के हिसाब से, और जो total interest प्रेंकाओं को मिला है, वो 42,500 मिला है, आपको X की value बतानी है तो बच्चों मेरी बात सुनों आप लोग, 12,500, simple interest की बात हो रही है, compound के बारे में नहीं सोचना, X-3 इयर 20% के हिसाब से, तो एक साल का 20 तो X-3 इयर का मैं, 20% into X-3 लिख देंगे, ये पहले पार्ट का interest होगा, दूसरे पार्ट का interest है 30% के हिसाब से, और आपको time लेना है X years, ठीक है, और total interest आपको given है 42,500, total interest, ठीक है, आपसे X की value पूछी है, ठीक है, तो अब इसको calculate करते हैं, आप लोग मेरी help करो, आप बोलोगे मैं में काम करो, percentage से तो 2,0 cancel कर दो, ठीक है, 125 दोनों में उसको common ले लेते हैं बच्चों, बचेगा क्या, देखो, B6 minus का 60 plus में, 125 तो common ले लिया, 36, is equal to में 425,00, ठीक है, 125 से इसको काटते हैं, किस पर जाएगा ये बताओ, पूरा-पूरा कटेगा, 25 से काटू किया इसको, 5 पर 25, 5, 125, 25 से 1 पर 25, 17, 75, 25 से 7 पर, ये देखो, ये 5 से इसको काटते हैं, ठीक है, 5 तिया, 15, 11, 340, इधर देखो कितना आएगा, 56, 340, प्लस में 60, 400, ठीक है, एक्स की वेल्यू कितनी आ गई, 8, ठीक है, अब पूछा क्या है आपसे, अच्छा, इसमें, अरे, वा, बही, वा, जिन बच्चों ने answer बताया है, 8 वो बिलकुल correct है, 5th option is our right answer, 8 हमारा right answer है, यहाँ पर, पहला जो, sorry, 5th option है, य अब लोगों को समझ में आ गया होगा, चलिए, यह जो next question है, जो आप लोगों को आ रहा है नजर, यह आप लोगों के लिए homework है, ठीक है, homework है, इसका answer, अगर आप लोगों को आता है, true banking experiment हो, comment section में जरूर बताये, ठीक है, और मैं आपको एक बर फिर से बता दू, मेरी class daily हो 11 a.m., अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है, तो आप daily मेरी 11 बजे वाली class में आ सकते हो, ठीक है, previous year questions अगर आपको करने हैं, तो आप daily चुट चाओ, next question, अगर आप यह करना चाहें, तो यह भी कर सकते है, homework है आपके लिए, ठीक है, screenshot इसका ले लो, इसका screenshot आप करके आना इसको, answer मुझे comment section में बता देना, ठीक है, चलिए, चलिए, आज के लिए session इतना ही रखते हैं, क्योंकि मेरे पास समय जो है, वो कम होता है, थोड़ा limited समय होता है, उतने में मैं आपको जितना करवा पाई, करवा पाई, बाकी के questions आपको मैंने homework दिये हैं, आ जरूर करके मेरे को बताना, answer comment section में, ठीक है, please like the session and share the session as well also, ठीक है, चलिए, thank you, bye-bye, namaste, thank you, बचो, bye-bye.